नमस्कार फ्रेंड्स, आज मिथुन लगन या मिथुन राशि के हिसाब से 16 नवंबर से लेकर के 16 दिसंबर का जो समय रहने वाला है मिथुन राशि वालों का, उस पर ये वीडियो मैंने विशेष तौर पर बनाया है। और ये जो वीडियो का टाइटल भी है कि ये साल का सबसे इम्पॉर्टेंट, जब साल ख़त्म होने वाला है, ये बहुत ज़बरदस्त गोचर आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से, मिथुन राशि वालों के हिसाब से या लगन के हिसाब से हुआ है। बहुत शुभ परिस्थिति, जाते जाते ये साल आपको हमेशा याद रहेगा। इतनी ज़बरदस्त परिस्थितियाँ, इतना अच्छा कुछ आपको इस, इस महीनों में जो 16 नवंबर से 16 दिसंबर की परिस्थिति बनने वाली है वो उसमें प्राप्त होगा। बहुत ही अच्छी परिस्थितियां हैं, उसको मैं विस्तारपूर्वक आपको समझाता हूं। सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि मिथुन लगन वालों के लिए जो सबसे योग कार्य या सबसे शुभ ग्रह होता है, जो सबसे अच्छे परिणाम आपको देता है, वो होता है शुक्र महाराज। उसके बाद बुध महाराज की बारी आती है और फिर उसके बाद देवगुरु बृहस्पति कहीं थोड़ा आपको प्रभाव देते हैं, परंतु सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए शुक्र महाराज होते हैं। और शुक्र महाराज के घर में आप जो है वो गोचरीय स्थिति देखिए वर्तमान में क्या चल रही है। वर्तमान में सूर्य और मंगल आपके जहां पर सात नंबर लिखा है वहां पर गोचर कर रहे हैं, उसको जन्म कुंडली का पंचम भाव कहा जाता है। और सतारह नवंबर के बाद ये जो है वहां से निकल करके वृश्चिक राशि जहां आठ नंबर लिखा है वहां चले जाएंगे। तो अब सबसे बड़ी राहत मिथुन राशि वालों को मिलने वाली है कि वहां जो उनका सबसे इंपॉर्टेंट हाउस है, जो सबसे इंपॉर्टेंट हाउस का प्लेनेट है, उसके पास से जो ये दोनों ही ग्रह मंगल और सूर्य, आपको दोनों ही ग्रह हमेशा जन्म कुंडली में दुष्प्रभाव देते हैं, चाहे ये किसी भी स्थिति में हो। इनकी दशांतर दशा में कोई ना कोई आपको परेशानी बनी रहती है, क्योंकि त्रिषाडेश हाउस के स्वामी होते हैं आपके लिए। और मंगल तो प्रबल रोग कारक, चोट कारक, इसीलिए मिथुन राशि वाले जो पिछला एक महीना रहा होगा लगभग, जब तक सूर्य और मंगल का गोचर आपके पंचम स्थान में है जहां सात नंबर में लिखा था, तो आप रिश्तों में एक तो सबसे पहले ब्रेकेज हो गया होगा, लव मैटर्स में नुकसान करता है, पेट संबंधी शिकायतें करता है। मंगल और सूर्य दोनों ही पित्त संबंधी होते हैं, तो बॉडी में डाइजेशन का जो होता है वो खरा, खत, खराब हो जाता है या कोई ना कोई पेट संबंधी दिक्कतें बनी रहती हैं। और अगर जन्म कुंडली की स्थिति अच्छी ना हो तो ये ऑपरेशन और सर्जरी तक की परिस्थितियां तैयार कर देता है। और वहाँ पर गर्भ धारण का कोई समय चल रहा था, उसमें भी यहाँ पर डिस्टर्बेंसेस इन दोनों ही ग्रहों ने की होगी। और उसके अलावा एजुकेशन के हिसाब से भी नुकसान आपको झेलना पड़ रहा होगा, पढ़ाई में फोकस नहीं हो रहा होगा, लॉटरी में, शेयर मार्केट में या स्पेकुलेटिव कोई भी कार्य था, दोनों ही ग्रह आपके पंचम भाव को बहुत बुरी तरह से खराब कर रहे थे, डैमेज कर रहे थे। अब ये दोनों ही ग्रह सोलह नवंबर के बाद वहां से निकल जाएंगे और वहां पर शुक्र महाराज का गोचर इसी महीने हो जाना है तीस नवंबर को। सबसे उत्तम परिस्थिति है, सबसे उत्तम परिस्थिति है। मिथुन राशि वाले ये डेट्स याद कर लें, तीस नवंबर के बाद आपको पूर्ण रूप से यहाँ पर लाभ प्रॉफिट, गेन, मुनाफा या जितने भी अच्छे शब्द हो सकते हैं पैसों के संबंध में, लग्जरी के संबंध में, वो सब प्राप्त होंगे। शुक्र महाराज आपकी जन्म कुंडली के पंचम भाव के स्वामी हैं और वहीं पर ही वो गोचर करेंगे। जहां 7 नंबर लिखा है वहां पर शुक्र महाराज आ जाएंगे और जैसे ही शुक्र महाराज वहां आएंगे तो मिथुन राशि वालों के लिए सबसे पहले तो जो है, जो संबंध आपके विच्छेद हो गए थे, जो प्रेम प्यार के मैटर्स में आपको नुकसान झेलना पड़ रहा था, वो सब सुधर जाएंगे। दूसरा, यहाँ पर उदर संबंधी, पेट संबंधी जो भी आपकी शिकायतें होंगी, तकलीफें थी, डाइजेशन ठीक नहीं चल रहा था, मिथुन राशि वालों को वो सब ठीक हो जाएगा। स्किन की एलर्जी, एस्थमेटिक प्रॉब्लम्स, सांस लेने में कोई दिक्कत आपको चल रही होगी, नस नाड़ियों की दिक्कत चल रही होगी, वो सभी कुछ यहाँ पर ठीक हो जाएगी। और इससे पहले आपको नेत्र कष्ट यहाँ पर दिखलाई दे रहा था, रक्त विकार, ब्लड से रिलेटेड कोई शिकायतें झेल रहे थे, तो अब वो सभी के सभी यहाँ पर दूर हो जाएंगी। और प्रेमी और प्रेमिका, जैसे मैंने कहा, आपके जीवन में वापस आएंगे। लग्जरी का, पिकनिक में जाने का या अच्छी जगह पे भोजन करने का, अच्छे स्थानों में जाने का इस समय बहुत शुभ समय बन रहा है। तो साल का जो ये अंत है आप 2023 का, बहुत अच्छा एक तरह से कह सकता हूँ कि गोचर बहुत टॉप क्लास का आपको यहाँ पे मिला है। विदेश जाने के अवसर आपको यहाँ पे दिला सकता है। विदेशों जिनका एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम है और ख़ास तौर पर जो ग्लैमराइज्ड चीज़ें खरीदते हैं, बेचते हैं, रेडीमेड गारमेंट्स हैं, डेकोरेटिव लाइट्स हैं, इंटीरियर डेकोरेटर्स हैं, ब्यूटी पार्लर्स हैं, हीरो हीरोइन एक्ट्रेसेस हैं, मिथुन राशि उनकी है, बहुत उत्तम परिस्थिति इस समय है। और इस समय अगर आप कोई अपने जर्नल, जर्नल पब्लिश करना चाहते हैं, कोई किताब छाप रहे हैं, प्रिंटिंग के लिए दे रखी है, या कोई और काम है, जैसे आपके थीसिस है, डॉक्यूमेंट्स हैं, बहुत शुभ समय इस समय मिथुन राशि वालों के लिए चल रहा है। मंगल और सूर्य दोनों ही ग्रह आपके शुभ स्थान से बाहर आ गए हैं। अब वो आपके इस समय जो है वो छठे स्थान में गोचर करेंगे। मंगल और शुक्र, मंगल और सूर्य की बात कर लूँ, अष्टम स्थान में मंगल स्वग्रही अपने ही घर में आ गए हैं और आपके लाभ स्थान के स्वामी बनते हैं। हमेशा आपको थोड़ा ना कहीं ना कहीं थोड़ा कष्ट देते हैं, परंतु वर्तमान में ये विपरीत राज्यों की परिस्थितियां बना रहे हैं। क्रूर ग्रह उपचे हाउस में अपनी ही राशि में हो तो वहाँ पर जो है वो विकट परिस्थितियों से लाभ पैदा कर देता है। तो जो लोग डॉक्टर्स हैं, सर्जन्स हैं, आई स्पेशलिस्ट हैं, आंखों का काम है, हार्ट स्पेशलिस्ट हैं, उसके अलावा ब्लड बैंक का काम करते हैं, उसके अलावा आपका माइंस का काम है, मिनरल्स का काम है, धातु का काम करते हैं आप, टाइम मैनेजमेंट वाले, क्योंकि सूर्य जो होता है वो टाइम मैनेजमेंट के लिए समय की जो सीमा के साथ बंधा रहता है उसको निर्धारण करता है, तो वहाँ पर उन लोगों के लिए ये गोचर बहुत उत्तम रहने वाला है। कहीं ना कहीं आपको आपके मामा के पक्ष से भी कुछ शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। छोटे भाई बहनों की, खास तौर के आपके जो छोटा भाई है उसके स्वास्थ्य के प्रति आपको थोड़ा सजग रहना पड़ेगा, उसकी तरफ से चिंता इस समय बनी हुई है। इस समय भूल कर भी आप ज़मीन मकान का कोई सौदा ना करें, क्योंकि मंगल अष्टम स्थान आपके जो छठा स्थान है जहां आठ नंबर लिखा है वहां पर गोचर कर रहा है, तो ये नुकसान की परिस्थितियां खड़ी कर देता है। सूर्य के साथ है, सरकार की तरफ से भी कोई ना कोई सरकारी व्यक्ति के साथ झगड़ा हो जाए, कोई दिक्कतें हो जाए, तो ये कुछ परिस्थितियां छठे स्थान में सूर्य मंगल की वजह से हो सकती है। अन्यथा विपरीत राज्यों की परिस्थितियों में आपको ये धन प्राप्ति के अवसर दिलाएगा और आपको आपके मामा की तरफ से भी लाभ यहाँ पर दिला सकता है। उसके बाद जो बड़ा गोचर इस समय होना है वो आपके पास होना है बुध महाराज का, जो आपके लगन का स्वामी है। और लगन का स्वामी बुध महाराज 27 नवंबर को धनु राशि में चले जाएंगे, जहां पर आपकी जन्म कुंडली का 9 नंबर लिखा है वहां पर ये चले जाएंगे और ये आपके लगन के स्वामी होते हैं। और बुध महाराज यहाँ से आपके लगन को देखेंगे। लगन को देखने का मतलब होता है जहाँ पर 3 नंबर लिखा है वहाँ पर ये देखेंगे। उसको देखते ही आपके जो रुके हुए कार्य होंगे, क्योंकि जब भी लगन बली होता है, अपने ही स्वामी के द्वारा दृष्ट होता है या उसको वो ग्रह देख लेता है, तो वो भाव अच्छा हो जाता है। तो इसी वजह से अब आपका जो पर्सनैलिटी है, व्यक्तित्व है, उसमें निखार देखने को मिलेगा। और ये निखार तभी होता है जब हमारे काम बनने शुरू हो जाते हैं। जो भी मस्तिष्क में परेशानियां होती हैं, जो भी मस्तिष्क में द्वंद्व होते हैं, जो कार्य ना हो उसकी वजह से जो फ्रस्ट्रेशंस होती है, मानसिक व्यथाएं होती है, चिंताएं होती है, वो यहाँ पर बुध महाराज बिल्कुल रूप आपके ख़त्म कर देंगे। यहाँ पर आपको इस समय दो नौकरियों से या दो रोजगार से धन प्राप्ति के या आय के साधन बनते हुए नजर आएंगे। बहुत शुभ परिस्थिति बुध महाराज की है, लगन पर दृष्टि है और वहीं पर लगन के स्वामी बुध पर जो है वो देवगुरु बृहस्पति की नवम शुभ दृष्टि भी है। तो ये शुभ प्रभाव बृहस्पति का भी लगन की तरफ जाएगा, इसीलिए मैंने कहा आपके व्यक्तित्व में निखार हो जाएगा। आप अपनी वाणी के दम पर अपने कार्य सिद्ध कर सकते हैं, जो काम आपके अभी इससे पहले नहीं हो रहे होंगे, क्योंकि छठे स्थान में बुध महाराज मंगल शत्रु की राशि में इससे पहले गोचर कर रहे थे। तो 27 नवंबर के बाद जैसे ही आपके ये धनु राशि में जहाँ सात नंबर, जहाँ 9 नंबर लिखा है वहाँ आएंगे, <clears throat> आपके व्यक्तित्व का निखार, आपका मान सम्मान, आपको हर तरह का जो रिवॉर्ड है, पारितोषिक है, इंक्रीमेंट है, ये सभी कुछ यहाँ पे बुध लाएगा। और इस समय हो सकता है आपकी मित्रता किसी सज्जन व्यक्ति से हो, किसी अच्छे व्यक्ति से बुध इस समय आपकी मित्रता करवा सकता है। लेखन के कार्य से जो लोग जुड़े हों, प्रिंटिंग के कार्य से जो लोग जुड़े होंगे, कम्युनिकेशन IT sector से जो लोग जुड़े हैं, जिनका रोजगार ट्रांसपोर्टेशन का है, उस सभी कार्यों में बुध महाराज ये जो साल का अंतिम पड़ाव है 2023 का, बहुत शुभ समाचार आपको लेकर के जाएंगे। बहुत अच्छा गोचर इस समय मैं कह सकता हूँ मिथुन राशि वालों के लिए चल रहा है। उसके लिए परिस्थितियाँ शुभ सबसे ज़्यादा तो आपके लिए शुक्र महाराज पैदा करते हैं। उसके बाद बुध महाराज ने भी ये परिस्थिति आपके लिए खड़ी कर दी है।
तो ये कुछ निखार आपके व्यक्तित्व में यहाँ देखने को मिलेगा। उसके अलावा जो शनि महाराज आपके भाग्य स्थान में है, अब मार्गी स्थिति में हो गए हैं। ये बहुत अच्छी खबर है मिथुन राशि वालों के लिए, क्योंकि लग्नेश का मित्र होता है, बुध का मित्र है, और जो शुक्र महाराज, जो शनि महाराज है, अब आपको जो खास तौर पर, क्योंकि इनकी जो दृष्टि है आपके लाभ स्थान पे भी पड़ेगी और वहाँ पर देवगुरु बृहस्पति हैं, तो इस समय जो लाभ की परिस्थितियाँ आपको ये खड़े करेंगे उसमें भाग्य का बहुत बड़ा साथ होगा। कोई ऐसा काम, ऐसा रोजगार, ऐसा प्रोफेशन इस समय आपको नजर आएगा या आप ऐसा कोई काम कर जाएंगे जो उससे पहले आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, क्योंकि लग्नेश बुध की स्थिति बहुत उत्तम हो गई है। कोई अच्छा मित्र आपको यहाँ मिलेगा, उस मित्र की मदद से आपको जो है आपके काम सिद्ध होंगे, चाहे आपको बड़ा भाई हो, चाहे आपसे बड़े कोई मित्र हैं, इनका सहयोग आपको प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। आपका चाचा है, आपकी चाची है, उनका सहयोग भी इस समय शनि की दृष्टि है आपको दिलाती हुई नजर आएगी। उसके अलावा शनि की दृष्टि जब आप, जब भी आपके तीसरे स्थान में पड़ती है तो आपके जो पड़ोसी होते हैं या आपके जो छोटे भाई होते हैं, थोड़ा सा उनके साथ संबंधों में विच्छेद करता है या उनकी तरफ से परेशानियां मिथुन राशि वालों को कुछ समय के लिए देखनी पड़ सकती हैं जब तक शनि महाराज आपके भाग्य स्थान में गोचर कर रहे हैं। परंतु भाग्य स्थान में जब शनि गोचर करते हैं तो व्यक्ति न्यायप्रिय होता है, धर्मप्रिय उसके साथ जुड़ जाता है। तो इसलिए जो लोग लॉ के फील्ड से जुड़े हुए हैं, एडवोकेट्स हैं, जज हैं, या, या न्यायिक प्रक्रिया से जितने भी लोग जुड़े होंगे, उनको ये शनि की परिस्थिति बहुत ही उत्तम लाभ की स्थितियां खड़ी कर देगा। विदेश जाने के अवसर शनि महाराज नवम स्थान में, भाग्य स्थान में व्यक्ति को दिलाता है। कोई मकान उसका खड़ा हो जाता है, कोई इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज वो खड़ी कर देता है, चाहे वो लोहे की फैक्ट्री हो, स्टील इंडस्ट्रीज की हो, कोयले की हो, ऑयल्स की हो, हार्डवेयर की हो। तो इस तरह के कार्यों में शनि महाराज भाग्य स्थान में जाने पर व्यक्ति को लाभ दिलाते हैं। बहुत ही उत्तम परिस्थिति आपके लिए यहाँ पर ये बनी हुई है। उसके अलावा देवगुरु बृहस्पति की बात करूंगा, आपके लाभ स्थान में है, राहु के द्वारा भी अब दृष्ट नहीं है, राहु से भी मुक्त हो गए हैं। तो ये सबसे पहले तो जब नवम दृष्टि जो आपके सातवें स्थान में पड़ रही है, जहां नौ नंबर लिखा है, उसकी वजह से आप मान के चलेगा कि जो आपके संबंध इससे पहले कुछ खराब चल रहे होंगे वो सभी संबंध सुधर जाएंगे। पार्टनरशिप से आप लाभ लेते हुए नजर आएंगे और बिजनेस के लिए सबसे अच्छा समय ये चल रहा है। सप्तम स्थान में बुध, जो कि व्यापार और वाणिज्य का काम कारक होता है, चार्टेड अकाउंटेंट है, सीए है, टैक्सेस का काम जो करते हैं, उन सभी के लिए ये परिस्थिति बहुत उत्तम रहने वाली है। देवगुरु बृहस्पति की शुभ दृष्टि आपको यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त लाभ की परिस्थितियाँ खड़ी कर देगा। छोटी यात्राओं का योग भी यहाँ पर इस महीने आपको नज़र आ रहा है, अच्छी यात्राओं पे आप यहाँ पर जाते हुए नजर आएंगे। तो मिथुन राशि वालों के लिए जो ये समय है, विशेष तौर पर जैसे मैंने कहा कि सतारह नवंबर से जो आगे सतारह दिसंबर तक का समय है, उसके बाद शुक्र महाराज जब तक वहाँ पर बैठे हैं आपके पंचम भाव में, बहुत उत्तम परिस्थितियाँ मिथुन राशि वालों के लिए है। तो साल का ये जो अंतिम समय है, जो अंतिम पड़ाव है, जैसे ही इसको ये पार करेंगे दो हज़ार तेईस को मिथुन राशि वाले या लगन वाले, तो वो उनके लिए बहुत यादगार वर्ष रहने वाला है। जो साल भर में जो उन्होंने कुछ नहीं कमाया है, साल भर में जो भी परेशानियां थी, उन सभी का जो खात्मा है या उन सभी का अंत जो है वो साल के आते आते हो, हो जाएगा और आपके लिए बहुत अच्छा समय आगे आने वाला है मिथुन राशि मिथुन लगन। तो ये था मिथुन राशि वालों के लिए एक छोटा सा वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.